आज के लेक्चर में हम बात करेंगे किडनी के हवाले से, किडनी की डेफिनेशन देखेंगे, अनाटमी देखेंगे, थोड़े बहुत फंक्शन देखेंगे और थोड़ा सा देखेंगे कि वो अल्ट्रासाउंड इमेजेस में जो है वो किस तरीके से दिखाई देती है। सबसे पहले डेफिनेशन की बात कर लेते हैं। Kidney are a pair of organ. Kidney जो है हमारे पास एक ऐसा ऑर्गन है जो पेयर में है। पेयर में होने से मुराद मतलब दो हैं, एक है एक ही ऑर्गन किडनी ही है और उसके जो है वो पेयर है, उसका जो है वो क्या है, पेयर है। कौन से साइड पर है हमारे, either side on the spine, spine के दोनों साइड पर हैं, just below the rib cage in the back. Back पे हम अगर पीछे की तरफ देखेंगे पोस्टीरियर साइड पर तो रिब केज के नीचे के साइड जो है वो हमें दिखाई देंगे। अच्छा, किडनी का जो फंक्शन है वो क्या है कि फिल्टर करती है वेस्ट मटेरियल को out of the body and pass them out of the body as urine. Body blood में से जितना भी वेस्ट मटेरियल है उन सबको जो है वो जमा करके हमारी यूरिन के ज़रिए पास आउट कर देती है हमारी बॉडी से। उसके अलावा ये रेगुलेट करती है हमारी बॉडी का प्रेशर, बॉडी का प्रेशर रेगुलेट करती है, लेवल्स देखती है वाटर के, सॉल्ट के, मिनरल्स के हमारी बॉडी के अंदर। हमारी बॉडी के अंदर वाटर का जो बैलेंस है वो बिल्कुल ठीक रहे, सॉल्ट का, मिनरल्स का, ये सब जो है ना वो सारे लेवल्स जो हैं वो हमारे बैलेंस रहें, ये सारा काम भी जो है वो किडनी कर रही होती है। एनाटमी की तरफ थोड़ा सा आ जाते हैं तो एनाटमी अगर हम उसमें देखते हैं, अल्ट्रासाउंड इमेज में देखते हैं तो ये थोड़ा सा जो है वो कॉम्प्लेक्स हमें इंटरनल आर्किटेक्चर दिखेगा। मतलब अगर उसके अंदर देख रहे हैं हम अल्ट्रासाउंड में तो हमें थोड़ा सा जो है वो इंटरनल इसका जो स्ट्रक्चर है वो थोड़ा कॉम्प्लेक्स दिखेगा। और फिर जो है ना वो क्या करेगा, जो इसकी इंटरनल इकोजेनिसिटी है वो हमें किस तरीके की देगी, वैरायटी ऑफ इंटरनल इकोजेनिसिटी। मतलब अब हमें जो है वो हाइपर, हाइपो और आइसो जो है वो मिक्स हमें इकोजेनिसिटी जो है वो इंटरनल इसकी मिलेगी। इस रीनल साइनसिस जो हैं वो किससे बने हुए होते हैं, फिब्रोफैटी टिश्यूज से, जिसकी वजह से क्या होता है इकोजेनिक जो है ना वो हमें अपेयरेंस दिखेंगी मशीन के ऊपर, जो अल्ट्रासाउंड की मशीन है उसके ऊपर हमें जो है वो इसकी इकोजेनिसिटी दिखेगी, वो थोड़ी सी ब्राइट दिखेगी। अच्छा, यहाँ पर रीनल साइनसिस की जो मैं बात कर रही हूँ ये मैं आपको पिक्चर में भी दिखा देती हूँ। यहाँ आपको जो है वो फैटी टिश्यूज़ टाइप दिख रहे होंगे, ये येलो येलो, ये रीनल साइनसिस फैट है। ये हमें जब अल्ट्रासाउंड इमेज के अंदर दिखता है तो ये जो है वो थोड़ा ब्राइट सा दिखता है, इस ये जो है वो इकोजेनिसिटी देता है अपनी, जिसकी वजह से थोड़ा सा हाइपर। अच्छा, अब जो है हम वेजल्स की बात करें, रीनल में ज़ाहिर सी बात है वेजल्स होंगे, आर्टरीज, veins and collecting system are occasionally seen as a thin. अब यहाँ पर जो है वो वेजल्स हैं, कलेक्टिंग सिस्टम है जहाँ पर जो है वो कलेक्ट हो रहा होता है यूरिन, ठीक है, कलेक्टिंग डक्ट्स हैं, रीनल वेजल्स हैं, ये सब कैसी किस तरीके की दिखती हैं तो थिन दिखती हैं, बहुत पतली दिखती हैं, थिन दिखती हैं और एनिकोइक दिखती हैं। जाहिर सी बात है इसके अंदर जो है वो फ्लूइड है, कलेक्टिंग सिस्टम में यूरिन है और वेजल्स के अंदर जो है वो ब्लड है, तो जिसकी वजह से कैसे दिखेगा, एनिकोइक दिखेगा। फ्लूइड कंटेनिंग स्ट्रक्चर है, फ्लूइड है इसके अंदर, located within the echogenic tissues of the renal sinuses. अब ये लोकेटेड कहाँ पर हैं ये जो रीनल साइनसिस के जो अभी मैंने आप लोगों को दिखाए टिश्यूज़, उस उसके पास जो है वो लोकेटेड हैं, उसके साथ लोकेटेड हैं। तो वो किस तरीके के दिखते हैं, वो टिश्यूज़ कैसे दिखते हैं, वो इकोजेनिक दिखेंगे। जाहिर सी बात है वो जो है वो फैटी हैं तो उनमें जो है वो एक वो इकोजेनिसिटी देते हैं, तो वो इकोजेनिसिटी देने की वजह से वो क्या कहलाएंगे यहाँ पास, इकोजेनिक टिश्यूज़। तो वो इकोजेनिक टिश्यूज़ के साथ जो है वो यहाँ पर हमारे रेनल वेजल्स हैं, कलेक्टिंग सिस्टम है, जो कैसा दिखेगा, एनिकोइक दिखेगा। और जो फैट्स हैं वो कैसे दिखेंगे, वो थोड़ी अपनी इकोजेनिसिटी जो है वो शो करेंगे। अच्छा, यहाँ पर लिम्फेटिक्स भी जो है ना वो वहीं से पास हो रहे होते हैं, pass through the renal sinuses, sinuses से ही जो है ना लिम्फेटिक भी पास हो रहे होते हैं। लेकिन होता ये है कि वो जो है हमें सोनोग्राफिकली इतने अच्छे जो है वो दिखाई नहीं देते, रिजॉल्व नहीं होते, वो दिखते नहीं हैं इतने ज़्यादा। अच्छा, उसके बाद जो है वो किडनी की अगर हम बात कर रहे हैं तो उसमें हम देखेंगे कि उनके जो फंक्शनल यूनिट्स हैं, जो किडनी के फंक्शनल यूनिट्स हमारे पास हैं वो कौन से हैं, लोब्स हैं, लोब्स एंड लोब्यूल्स, ठीक है, ये दो हैं। अब लॉब्स की पहले बात करते हैं तो लॉब्स के अंदर हमारे पास क्या आ जाएगा, लॉब्स कैलिक्स है, मेडुलरी पिरामिड्स हैं, यहाँ पर कॉर्टिकल टिश्यूज़ हैं और वेजल्स हैं। ये सब मिलकर जो है हमारे पास क्या बना रहे हैं, लोब बना रहे होते हैं। अब लोब और लोब्यूल्स का है ये भी मैं आपको आगे दिखाती हूँ। यहाँ पर लोब्स एंड लोब्यूल्स की जो है ना वो डेफिनेशन है कि लॉब्स क्या हैं, located between the adjacent renal column, जो रीनल कॉलम के बिटवीन हैं वो क्या कहलाएंगे, लॉब्स कहलाएंगे। अब रीनल कॉलम्स क्या हैं ये भी मैं आपको बताती हूँ, पिक्चर से दिखाती हूँ। अब यहाँ पर देखें लोब्स, किडनी लोब्स, ये वाला हिस्सा जो है वो क्या कहलाएगा, सॉरी लोब्यूल्स, ये वाला हिस्सा क्या कहलाएगा, लोब्यूल। तो ये वाले जो जितने भी हैं ये यहाँ पर कॉर्टेक्स के पास ये क्या कहलाएंगे यहाँ पास, लोब्यूल्स। और ये वाला हिस्सा जो पूरा आपको यहाँ से यहाँ तक दिख रहा है ये क्या कहलाएगा, लोब कहलाएगा। ये किडनी लोब या रीनल लोब भी इसको कह सकते हैं। अब यहाँ पर जो है वो दोबारा बता दिया है किडनी लोब क्या है, किडनी लोब किस पे कंसिस्ट कर रहे हैं, तो रीनल पिरामिड्स आ रहे हैं इसके अंदर, ठीक है, रीनल पिरामिड्स आ रहे हैं, रीनल कॉर्टेक्स आ रहा है और रीनल कॉलम्स आ रहे हैं। यहाँ पर देखें आप, री, पहले रीनल पिरामिड्स की बात कर रहे हैं, ये आपको यहाँ पर स्ट्रक्चर दिख रही है, ये पिरामिड्स कहलाएंगे। कॉर्टेक्स जो है ये वाला हिस्सा कहलाएगा यहाँ से अंदर, ये जो है वो कॉर्टेक्स कहला रहा है ऊपर वाला हिस्सा। अच्छा, कॉलम्स क्या होंगे, कॉलम्स इनके बीच वाला हिस्सा होगा। एक मिनट, ये पिरामिड्स के जो बीच में जो बीच वाला हिस्सा है ना, दो पिरामिड्स के बीच में, ये क्या कहलाता है, ये जो है वो हमारे पास कॉलम कहलाएंगे, रीनल कॉलम कहेंगे इनको। ये इमेज यहाँ पर देख लें, इसके अंदर बहुत अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा कि रीनल मेडुलरी और पिरामिड्स जो है वो क्या कहला रहे हैं, कहाँ पर जो है इसका एरो है। दूसरा कॉलम्स जो है वो पिरामिड्स के जो बीच के अंदर की जगह, बीच वाली जगह है वो क्या कहलाएगी, कॉलम्स कहला रही है हमारे पास। माइनर और मेजर कैलेक्स, ये कैलेक्स क्या है असल में, कैलेक्स जो हैं वो पैरामिड्स के जो बिल्कुल नीचे जो है वो स्टार्ट हो रही हैं, आप देख रहे हैं ब्रांचेस जो पैरामिड्स के नीचे जो ब्रांचेस स्टार्ट हो रही हैं, ये क्या कहलाएंगी हमारे पास माइनर कैलिक्स। और ये कैलिक्स मिलाकर जो है वो एक कैलिक्स बड़ा बना, जो मेजर कैलिक्स है जो इन लोगों को मिलाकर बन रहा है वो क्या कहलाएगा, मेजर कैलिक्स कहलाएगा। और फिर एक जो है वो पूरा नीचे तक आ रही है पेल्विस की तरफ, एक रीनल पेल्विस कहलाएगी। ये सबको मिलाकर जो एक आ, हमारे पास आ, बन रहा है कलेक्टिंग सिस्टम, ये क्या कहलाएगा, रीनल पेल्विस कहलाएगा। और फिर ये यूरेटर, ठीक है। यहाँ पर भी देख सकते हैं कैलिक्स क्या कहला रहे हैं, ठीक है। ये जो है पैरामिड्स के जो नीचे हैं बिल्कुल, ये क्या कहला रहे हैं, कैलिक्स। ये कौन से वाले, माइनर कैलिक्स। और जो मिलाकर बड़े बन रहे हैं वो क्या कहलाएंगे, मेजर कैलिक्स। और फिर आगे चल के आर्टरी वेन और, सॉरी एक मिनट, ये जो कैलिक्स जो मिल रहे हैं, कैलिक्स माइनर वाले हैं पहले, फिर मिलाकर एक बड़ा बना रहे हैं मेजर कैलिक्स, और फिर ये जो है वो आगे चल के क्या, यूरेटर, ठीक है। यहाँ तक बात आपको समझ आ गई होगी। उसके बाद रीनल साइनसेस वो मैं आपको पहले दिखा चुकी हूँ कि फियट्स वगैरह ये सारी चीज़ें जो हैं वो एरिया विद इन इन्वेजिनेटेड किडनी, जो एरिया इन्वेजिनेटेड है किडनी के अंदर वो साइनसेस कहलाएगा। और रीनल हाइलम जो है वो, हाइलम क्या होता है, हाइलम जो है वो क्या कहलाएगा, जहाँ से जो है वो क्या निकल रही, जहाँ से जो है वो रीनल साइनसेस कनेक्ट हो रहा हो और मतलब आर्टरी और वेन्स वगैरह जहाँ से जो है वो निकल रही होती हैं, आर्टरी जा रही है वेन आ रही है, इस तरीके से जहाँ पर होता है ना वो जो है वो रीनल हाइलम हमारे पास कहलाएगा। रीनल पेल्विस की अब बात करेंगे कि रीनल पेल्विस क्या कहलाएगा, मैंने पीछे बता दिया वैसे रीनल पेल्विस के कलेक्टिंग सिस्टम जो है वो पूरा मेजर कैलिक्स जो नीचे की तरफ आ रहा है, मेजर कैलिक्स बनकर जो नीचे की तरफ आ रहा है वो रीनल पेल्विस कहलाएगा। अब मेजर फंक्शन क्या है रीनल पेल्विस का, अच्छा एक मिनट, पहले मैं फंक्शन से पहले एक और क्लियर कर दूँ बात रीनल पेल्विस की ना, कि किस तरीके से दिखता है। ये हिस्सा जो है वो क्या कहलाएगा, रीनल पेल्विस कहलाएगा। ये वाला हिस्सा, ये पूरा रीनल पेल्विस लिखा हुआ है, ये हिस्सा क्या कहलाएगा, रीनल पेल्विस, जो मेजर कैलिक्स से बनकर फिर आगे यूरेटर बन रहा है, ठीक है। ये हिस्सा जो है वो हमारे पास रीनल पेल्विस कहलाएगा। रीनल पेल्विस आपको पता चल गया। अब हम देखेंगे कि इसका फंक्शन क्या है रीनल पेल्विस का। रीनल हम किडनी को ही कहते हैं, ठीक है। अब किडनी का जो पेल्विस हिस्सा है उसका मेन फंक्शन क्या है, वो कैसे एक्ट करता है, as a funnel for the urine following to the ureter. अब ये क्या करता है कि एक फनल बना लेता है, कहाँ, किसके लिए, यूरिन के लिए, कि यूरिन जो है वो कहाँ चला जाए, यूरेटर में चला जाए। मतलब सारे मेजर कैलिक्स जब मिलते हैं और फिर वो जो है वो क्या बना रहे होते हैं, रीनल पेल्विस बना रहे होते हैं। और रीनल पेल्विस का काम क्या है कि वो सारा जो यूरिन है उनको कलेक्ट करके कहाँ पर पहुँचा दे, यूरेटर के अंदर पहुँचा दे, ठीक है। तो renal pelvis represent the funnel like dilated proximal part of the ureter. एक प्रॉक्सिमल पार्ट है किसका, यूरेटर का, और क्या कैसा है ये, फनल लाइक है। It is the point of convergence of the two और थ्री मेजर। अच्छा ये कैसे बन रहा होता है, अभी मैंने आपको बताया कि मेजर कैलिक्स मिलकर जो है वो क्या बना रहे होते हैं, रीनल पेल्विस बना रहे होते हैं। तो रीनल पेल्विस जो है वो क्या है, मेजर कैलिक्स को मिलाकर बन रहा है, मेजर कैलिक्स मिलाकर रीनल पेल्विस को बनाएंगे और वो आगे जाके फिर यूरेटर के लिए जो है ना वो फनल टाइप काम करेगा यूरिन को फ्लो करने के लिए, यूरिन को वहाँ तक पहुँचाएगा यूरेटर तक। अच्छा, इसके बाद जो है each renal papilla is surrounded by a branch of the renal pelvis called a calyx. Calyx मैंने आपको बता ही दिया है कैलिक्स क्या होते हैं, ठीक है। माइनर कैलिक्स, मेजर कैलिक्स, जो माइनर माइनर कैलिक्स हैं वो क्या बोल रहे हैं कि वहाँ पर जो है वो क्या है, renal papilla surrounded by branch of renal pelvis. अब यहाँ पर रीनल पेपिलिया जो है वो मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखें रीनल पेपिलिया लिखा हुआ है। रीनल पेपिलिया असल में क्या है, ये वाला हिस्सा, ठीक है। और फिर यहाँ ये यहीं की इसी की ब्रांच है, ठीक है, ये है रीनल पैपिलिया। और फिर ये जो यहाँ से निकल रही है वो क्या है, कैलिक्स है, वो क्या है, माइनर कैलिक्स है, ये माइनर कैलिक्स है। फिर ये जो है वो मेजर कैलिक्स और फिर ये रीनल पेल्विस पूरा बन रहा है और ये आखिर में जाके ये यूरेटर, ठीक है। तो यहाँ तक मेरा ख्याल है आपको बात समझ आ गई होगी। अब यहाँ पर थोड़ा सा देख लेते हैं कि अडल्ट्स में जो है वो पैरामिड्स कितने हैं, अलेवन एवरेज अलेवन पैरामिड्स होते हैं और नाइन कैलिक्स होते हैं, ठीक है ना। मतलब हर पैरामिड में से कैलिक्स नहीं निकल रहा, ठीक है, तो कुछ जो है ना वो मिलाकर एक एक दो चार पैरामिड्स मिलाकर जो है वो कैलिक्स बना रहे होते हैं। तो नाइन कैलिक्स हैं, अलेवन पैरामिड्स होते हैं, एवरेज बता रहे हैं अडल्ट्स के अंदर से। अब सोनोग्राफिकली अगर हम जब देखते हैं, अल्ट्रासाउंड में जब देखते हैं तो पैरामिड्स हमें कैसे दिखते हैं, कोन या हार्ट शेप के दिखते हैं, जिनमें हाइपोइकोइक स्ट्रक्चर होता है। इनका एक स्ट्रक्चर जो है वो हाइपोइकोइक दिखेगा, हाइपर नहीं दिखेगा हमें। कॉर्टेक्स हमें एक तरह कैसा दिखता है, कॉर्टेक्स हमें ज़रा जो है ना वो इकोजेनिक दिखता है देन द पैरामिड्स। मतलब पैरामिड्स हमें कैसे दिख रहे हैं, हाइपोइकोइक दिख रहे हैं, थोड़े से ग्रेस टेक्सचर में है, लेकिन जो कॉर्टेक्स होगा वो थोड़ा सा कैसे दिखेगा, ज़्यादा इकोजेनिक दिखेगा पैरामिड से, ठीक है। उसके बाद जो है वो क्या बोल रहे हैं, cortex echogenicity of the kidney should be equal to slightly और less than that of the liver. अब यहाँ से लिवर से कंपेयर शुरू कर दिया हमने कि साथ में ही तो लिवर होता है ना, लिवर के नीचे हम देख रहे होते हैं, तो लिवर से थोड़ी सी कंपैरिजन हम करके देख रहे हैं कि जो कॉर्टिकल है, कॉर्टिकल रीजन जो है वो कॉर्टिकल इकोजेनिसिटी जो है वो किडनी की वो कैसी होनी चाहिए, शुड बी इक्वल, या तो इक्वल हो लिवर के, या फिर जो है ना slightly less than that of liver, मतलब लिवर से थोड़ी सी कम हो जो कॉर्टिकल इकोजेनिसिटी है। किडनी की जो कॉर्टेक्स हम देख रहे हैं वो थोड़ा सा कैसा हो, या तो इक्वल हो लिवर की इकोजेनिसिटी से या उससे थोड़ा कम हो। और स्प्लीन से जब हम देखेंगे तो स्प्लीन से जो है वो क्या हो, स्प्लीन से कम हो, स्प्लीन से जो है वो उसकी इकोजेनिसिटी ज़रा कम हो। तो ये हम जो है वो थोड़ी सी कंपैरिजन लिवर से और स्प्लीन से कर कर देख रहे होंगे। अच्छा, इसकी अगर टेक्निक की बात करें तो टेक्निक हमें जो है वो किस तरीके से दिखेगी, यहाँ पर जो है वो किडनी और slightly ovoid in the axial section that the longest extension directed from the anteromedial और पोस्ट्रो लेटरल। अब हमें यहाँ पर जो है वो एंट्रोमीडियल या पोस्ट्रोलेटरल जो है ना वो पोजीशन बनानी पड़ेगी, जिसकी वजह से जो है वो हम अपनी क्या रख सकें, प्रोब रखें और जो है ना वो अप्रोच हमारी एंट्रोलेटरल और एंट्रोमीडियल इस तरीके की अप्रोच जो है वो हमें लेनी पड़ेगी।
आज का लेक्चर हम यहीं तक रखेंगे। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम और मज़ीद जो है वो अल्ट्रासाउंड इमेजेस देखेंगे लिवर की और फिर उस पर बात करेंगे।